Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो आज की इस वीडियो में एक नाइस Exponential Equation जो कि आपका स्क्वायर रूट का क्वेश्चन है, बट किस तरीके से ये इक्वेशन जो आपका एक्सपोनेंशियल में यहाँ से जाएगा और फिर किस तरीके से इस क्वेश्चन में हम एक्स की वैल्यू हम यहाँ से निकालेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। ओके, तो देखिए क्वेश्चन आपका है x under root x is equal to sixty four. इसके साथ साथ मैंने और भी जो वीडियोज़ हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की मैंने आपको प्रोवाइड करा दी गई हैं, किस तरीके से आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिएगा इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे। क्वेश्चन है x under root x is equal to sixty four. इस क्वेश्चन में हमें एक्स का वैल्यू फाइंड करना है। ठीक है, करना क्या है आपको, सबसे पहले करना है स्क्वायरिंग बोथ साइड। आप क्या करोगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड, हमें करना है स्क्वायर बोथ साइड। जब हम इसका बोथ साइड जब स्क्वायर करेंगे तो dear student we will get x under root x whole square is equals to sixty four की पावर टू। मैंने क्या किया, बोथ साइड यहाँ पे मैंने इनका होल स्क्वायर कर लिया। ठीक है ना, स्क्वायर मैंने इसलिए किया क्योंकि हमें रूट यहाँ से कैंसिल करना पड़ेगा। ओके, अब ये स्क्वायर इसका मतलब क्या हो गया, ये ये सेपरेटली एक्स पर भी स्क्वायर होगा, मल्टीप्लाई अंडर रूट एक्स पर भी आपका ये स्क्वायर होगा। ओके, उम्मीद है यहाँ तक आपका कोई भी डाउट नहीं होगा। टेल मी वन थिंग, एक बात आप मुझे यहाँ पे बता दीजिएगा, क्या मैं इस 64 को क्या मैं ये नहीं लिख सकता हूँ 4 time 4 times 4 that is equal to 64। मैं 64 को 4 मल्टीप्लाई 4 मल्टीप्लाई 4 लिख सकता हूँ। जब मैं इसको कलेक्ट करके लिखूंगा, सो I want to से, मैं ये कहना चाहता हूँ 64 को मैं 4 रेज टू the power 3 मैं यहाँ पे लिखने वाला हूँ। तो मैं इसको रिप्लेस करूँगा 4 का power 3 to the whole power आपका चल रहा है कितना, 2। ओके, उम्मीद है यहाँ तक आपका कोई भी डाउट नहीं होगा और होना भी नहीं चाहिए। अब देखिए ये आपका हो गया एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई स्क्वायर से आपका रूट कैंसिल हो जाता है, यहाँ रह गया आपका एक्स is equals to. अब देखो एक्सपोनेंशियल प्रॉपर्टी मैं यहाँ पे यूज करने वाला हूँ। प्रॉपर्टी is that, property कहती है when a rate a raise to the power m की होल पावर एन। सो हम इसको लिख सकते हैं, एन को हम इनसाइड कर सकते हैं और एम को हम आउटसाइड ला सकते हैं। क्यों, पावर के ऊपर पावर होती तो मल्टीप्लाई होती तो बोथ साइड आपके यहाँ पे इक्वल ही रहने वाले हैं। So now I will use this property here. So मैं इसको लिखूंगा 4 का power 2 to the whole power 3। मैंने क्या किया, 3 को ले गया मैं आउटसाइड और 2 को ले आया मैं इनसाइड। ओके, प्रॉपर्टी हमारी बोलती है पावर को हम चेंज ऐसे कर सकते हैं, राइट। अब यहाँ देखिएगा, यहाँ हम, हमारा एक्स स्क्वायर है, यहाँ हमारा ओनली एक्स है। इसकी वैल्यू मैं यहाँ पे 1 मान ले रहा हूँ। अब आपने नोटिस किया इसका जो बेस है वो तो सेम हो चुका। जब हमारा बेस सेम होता है तो पावर को हम ऐड कर लेते हैं। सो now ये हो जाएगा हमारा टू प्लस वन एक्स का पावर थ्री is equals to, ये आपका हो जाएगा फोर का power two to the whole power आपकी थ्री हो गई। उम्मीद है यहाँ तक भी आपको एकदम सारी चीज़ें क्लियर होंगी। अगर आपका कोई भी डाउट है प्लीज़ आप इस वीडियो को वापस से एक बार प्ले करके ज़रूर देख लीजिएगा। ओके नाउ अब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा ये जो टर्म होगा हमारा वो हो जाएगा x का power cube is equal to four की power two that is equals to sixteen, sixteen का पावर थ्री। अब आपने यहाँ पे नोटिस किया पावर तो हमारे सेम आ गए। अनदर एक्सपोनेंशियल प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी क्या बोलती है, x की power n is equals to b का पावर n। जब आपके पावर्स हमारे सेम होते हैं तो हम बेस को इक्वल करके हम लिख सकते हैं, यानी कि x is equal to v लिख सकते हैं। सो यही प्रॉपर्टी हम यहाँ पे फॉलो करेंगे, पावर आर सेम तो we can compare the base easily. तो x is equal to sixteen इस क्वेश्चन के लिए आपका फाइनल आंसर आपका यहाँ पे होने वाला है। आप चाहो तो इस क्वेश्चन को वेरीफाई भी आप कर सकते हो। तो चलिए मैं आपका वो डाउट भी यहाँ पे क्लियर कर दे रहा हूँ। इस क्वेश्चन को हम वेरीफाई करने जा रहे हैं। क्वेश्चन में बोला गया x under root x is equal to sixty four होगा, तो इस इक्वेशन के लिए हमें x फाइंड करना था, तो हमने जो x निकाला वो सिक्सटीन है। सो हम यहाँ लिखेंगे, रिप्लेस करेंगे sixteen under root sixteen is equals to sixty four. Okay, and I hope there is no doubt is here. Okay, कोई भी डाउट नहीं होगा और होना भी नहीं चाहिए। तो ये आपका हो गया सिक्सटीन और अंडर रूट सिक्सटीन को हम लिख सकते हैं फोर टाइम फोर। ये हमारा चल रहा है सिक्सटी फोर के इक्वल। फोर टाइम फोर आपका पेयर बन चुका है, इसका रूट से हम पेयर निकालते हैं, तो ये हमारा पेयर बन गया। तो ये हो गया sixteen time four that is equal to sixty four. So now we can say sixty four is equal to sixty four, hence proved. ये हमारा वेरीफाई भी यहाँ पे हो गया। उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से समझ आ गया होगा। अगर आपका कोई से डाउट है तो फिर से मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा, आप इस वीडियो को वापस से आप प्ले करके समझ सकते हो। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care and wait for the next video.